है एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो हम आज आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी सी रेसिपी लेके आए हैं, जिसको बहुत ही ज़्यादा लोग खाना पसंद करते हैं। अक्सर हम मार्केट से उसको लेके आते हैं और इसको आज हम घर पे बनाएंगे। एकदम मार्केट जैसा हम बनाएंगे इसको घर पे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। सबको लगता है कि ये कैसे बनता होगा, तो इसको आज हम बताएंगे कि किस तरह से बनता है और खाने में भी बिल्कुल मार्केट जैसा इसमें टेस्ट रहता है। तो चलिए अभी हम वीडियो को शुरू करते हैं कि इसको किस तरह से बनाना है। तो उसके लिए मैंने एक भगोने में थोड़ा सा पानी ले लिया है और हमने एक आलू ले लिया है, जिसको छील के धुल के मैंने इस तरह से पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। जितना पतला ही आप काटेंगे उतना ही जल्दी आलू पकेगा। जितना पतला हो सके आप उतना पतला आलू इसमें कट करके डालें। और हम थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा इसमें इस तरह से बड़ा बड़ा चॉप करके डाल देते हैं। उसको बारीक नहीं कट करना है, बड़ा बड़ा ही इसमें डालना है। तो और फिर इसमें हम डाल देते हैं थोड़ी सी साबुत धनिया। आप जैसा चटनी ये बना रहे हैं सॉस कम ज़्यादा उसके हिसाब से आप चीज़ों को डालें। और हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है, थोड़ा सा दो चम्मच के बराबर हम इसमें चीनी डाल देते हैं। चीनी हमारा स्वाद को बैलेंस करता है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगता है। तो हमने इस तरह से हरे वाले मिर्च लिए हैं। अगर आपके पास मोटे वाले ठंडियों के टाइम पे मिर्च मिलते हैं, अगर वो मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो आप कम तीखे वाली मिर्च का यूज़ करें, ज़्यादा तीखे वाली मिर्च का यूज़ नहीं करना है। इसको हमने अच्छे से धुल के इसका पानी सुखा के इसका जो डंठल वाला पार्ट रहता है उसको हमने निकाल लिया है। और हमको इस तरह से चॉपर से इस तरह से बड़ा बड़ा सा कट करना है। अब सभी को हमने कट कर लिया है और इस तरह से एक प्लेट में रख लिया। अभी चलिए देखते हैं आलू मेरा पका कि नहीं। तो आलू में बहुत अच्छा सा उबाल पाँच से छः मिनट के बाद आ गया है। तो अभी हम इसको चेक करेंगे कि बहुत ही अच्छी तरह से भी पक चुका है, आप देख सकते हैं। तो बस इसी स्टेज पे करना क्या है कि जो हमने अभी मिर्च कट किया है ना, उसको इसी पे अब डाल देना है। इसको डालने के बाद अच्छे से चला लेना है और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए इस तरह से ढक के रख देंगे ताकि इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए। तो देखिए अभी थोड़ा थोड़ा ये पक गया है और थोड़ा सा कलर भी चेंज हुआ है। तो हम इसे अभी दस मिनट के बाद देखते हैं कि इसमें थोड़ा सा कलर और चेंज हो गया है। जब तक इसका कलर चेंज ना हो तब तक इसको इसी तरह से पकाते रहें। देखिए अभी मिर्च हमारा पंद्रह मिनट के बाद बहुत ही अच्छी तरह से पक गया है, इसकी कलर भी चेंज हो गया है। तो आप जान जाए कि ये जब इसका कलर चेंज हो गया है तो ये एकदम से रेडी है बनने के लिए। तो बस इसका पानी हम अभी थोड़ा सा सुखा लेंगे। अब इसमें हम सबसे मेन इंग्रेडिएंट जाल डालते हैं सिरका, जिसको हम विनेगर भी कहते हैं। वाइट वाला सिरका जो मार्केट में मिलता है उसको इसमें ऐड करना है, उस वो भी ज़्यादा मात्रा में। और विनेगर को भी हम इसके साथ कुछ देर तक पकने देते हैं और इसका पानी हम अभी सुखा लेते हैं। जब तो पानी इसका सूखेगा तब तक हम इसको चलाएंगे। देखिए अभी एक काम करना है, जैसे रूम में जो भी फ़ैन हो उसको ऑन कर लेना है ताकि ये रूम टेम्परेचर के हिसाब से ये रहे और अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। इसको हम एक भगोने में निकाल लेते हैं एक बर्तन में और इसको हम ठंडा होने देते हैं। पानी हमारा काफ़ी हद तक सूख चुका है तो इतना हम इसमें निकाल लेंगे।
तो ये अभी अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है तो इसको हम मिक्सी जार में डाल के पीस लेंगे। आप सोच रहे हैं कि इसमें आलू डाला जाता है, इसमें आलू डाला जाता है तभी इसका टेस्ट ज़्यादा ही अच्छा आता है। इसको हम अभी मिक्सर जार में पीस लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं एकदम मार्केट वाली जैसे सॉस रहती है ना, उस तरह से इसका कलर आ गया है। इसको हमने अच्छी तरह से स्मूथ एकदम से पीस लिया है। तो अब एक चीज़ और करना है इसमें, उसी भगोने में हमको इसको सॉस को डाल देना है और थोड़ा सा उबाल आने तक पकाना है। पकाना इसलिए है क्योंकि ये जल्दी ख़राब ना हो, काफ़ी टाइम तक चले। इसमें जो कीटाणु छोटे रहते हैं ना, वो इसमें ख़त्म हो जाएंगे। तो इसको बस उबाल आने तक चलाना है और इसको इसी स्टेज पे आप चेक कर सकते हैं। अगर सॉस आपका पतला है तो इसको आप काफ़ी टाइम तक चला के इसको थोड़ा सा थिक कर सकते हैं। अगर आपका सॉस ज़्यादा थिक हो गया है तो इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल के इसकी थिकनेस को कम कर सकते हैं। तो अभी हमारा जो सॉस है वो एकदम परफेक्ट है, जिससे मार्केट वाला जिससे रहता है ना, उस तरह से एकदम से है। तो इसमें हमको किसी भी चीज़ को डालने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको अच्छी तरह से इस तरह से उबाल आने तक चार से पाँच मिनट तक पकाना है। हम जितनी ही अच्छी तरह से इसको पकाएंगे वो उतना ही अच्छा पक के रेडी हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि हम इसको इस तरह से चला लेते हैं ताकि ये तली में लगे नहीं। और सॉस हमारा अभी बहुत ही अच्छी तरह से पक के रेडी हो चुका है। तो हम इसको इस तरह से शीशे के जार में रखेंगे। आप अगर ऐसे जार में रखते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है, प्लास्टिक में ना रखें इसको। तो मेरे पास एक एक इस तरह से शीशे का डिब्बा था, उसमें हम इसको रख देते। इसको ऐसा रहना चाहिए कि इसमें थोड़ा सा भी पानी या नमी नहीं रहना चाहिए, एकदम से सूखा जार रहना चाहिए। नहीं तो ये अगर पानी इसमें रहेगा, कुछ भी चीज़ रहेगा तो ये ख़राब हो सकता है। तो हम बस इसको इसमें रख देते हैं और इसका ढक्कन हम अच्छी तरह से लगा के रखेंगे ताकि इसमें एयर, पानी कुछ भी ना जाए। तो देखिए हमारा घर पे मार्केट जैसा ग्रीन चिली सॉस बन के रेडी हो चुका है। आप देख रहे हैं कि इसका कलर भी बिल्कुल मार्केट जैसा है। आप चाहे तो इसमें ग्रीन कलर डाल सकते हैं, लेकिन वो हमारी बॉडी के लिए सही नहीं रहता, इसलिए हमें पेवर बनाना है। ऐसा ही करना तो हम मार्केट से भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने इसको एकदम शुद्ध बिना केमिकल के बनाया है घर पे, जो कि खाने में बिल्कुल मार्केट जैसा स्वाद रहेगा। अगर आपको ज़्यादा खट्टा इसमें खाना का मन है तो आप इसमें विनेगर थोड़ा सा और डाल सकते हैं। तो इसको इस तरह से बंद करके रख देना है। तो अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें।